Hello friends, welcome to our YouTube channel. और आज अपने करने वाले हैं टोमेटो क्रॉप, टोमेटो कल्टीवेशन, टमाटर की खेती। तो आप क्लास को लास्ट तक देखना, जिससे आपको अच्छे से क्लास समझ आएगी। और अगर आपको कुछ भी नया सीखने को मिलता है, कुछ भी आपको ऐसा लगता है भी हाँ हमने आज कुछ सीखा है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना एंड चैनल को भी सब्सक्राइब करना, जिससे आगे भी आपको टाइम टाइम पे वीडियो मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगी, जो सबसे ज़्यादा अगर अपने प्रोडक्शन की बात करें वर्ल्ड के अंदर, तो वो होता है चाइना के अंदर, एंड जो इंडिया है वो थर्ड स्थान है। फर्स्ट है चाइना एंड इंडिया का कौन सा स्थान है, थर्ड स्थान है, इसको आप याद रखना। एंड जो टोमेटो है इसका एक और नाम भी है, इसे वुल्फ एप्पल भी कहते हैं, वुल्फ एप्पल, और विलायती बैंगन भी कहते हैं, विलायती बैंगन। तो ये नाम भी आप याद रखिएगा। कभी डायरेक्ट टोमेटो नाम ना दे के वुल्फ एप्पल नाम दे सकते हैं, ऑप्शन के अंदर ऐसा क्वेश्चन आ जाए जिसमें वुल्फ एप्पल का बॉटेनिकल नेम पूछ सकते हैं, वुल्फ एप्पल की फैमिली पूछ सकते हैं, तो आप इन नामों को भी याद रखना। इसके अंदर सबसे ज़्यादा जो होते हैं वो विटामिन्स, मिनरल्स बहुत सारे होते हैं, लेकिन ए एंड जो सी विटामिन्स है वो भरपूर मात्रा में होते हैं इसके अंदर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इसका बॉटेनिकल नेम। इसका बॉटेनिकल नेम है लाइकोपर्सिकॉन एस्कुलेंटम। जो फर्स्ट लेटर होता है ये जीनस होता है, सेकंड जो होता है लेटर वो स्पीसीज होता है। इसकी फैमिली है सोलेनेसी। इसका एक और नाम भी है night, night shade, night shade, ये इसका दूसरा नाम है, इसको भी आप याद रखना। आजकल बहुत अलग तरीके के क्वेश्चन बनने लगे हैं एग्जाम्स में, जिसमें डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं पूछा जाता। जैसे फैमिली दे दी भाई टोमेटो की फैमिली क्या है, तो उसमें सोलेनेसी ऑप्शन ही नहीं होगा, नाइट शेड ऑप्शन दिया होता है, तो आप इसको भी याद रखिएगा। इसका ओरिजिन है पेरू, एक पर्टिकुलर जो प्लेस है वो पेरू है। ये साउथ अमेरिका या ट्रॉपिकल अमेरिका भी बोल सकते हैं अपने इसको। क्रोमोसोम नंबर है इसके अंदर टू एन बराबर ट्वेंटी फोर। नेक्स्ट है इसका फ्रूट टाइप। इसका जो फ्रूट टाइप है वो बेरी है। तो मैं आपको बताना चाहूँगी कि जितने भी प्लांट्स होते हैं, जैसे ये शाखा है तो यहाँ पे जैसे लगते हैं, तो जो इस टाइप के होते हैं ना, अभी लटके हुए जो रहते हैं प्लांट्स एक जगह से गुच्छे के रूप में, आम भाषा में आपको बताऊँ तो गुच्छे के रूप में जो होते हैं उनको बेरी कहते हैं।
तो फ्रूट टाइप बेरी है इसका। ये नंबर वन प्रोसेसिंग वेजिटेबल है। सबसे ज़्यादा जो प्रोसेसिंग की जाती है ना वो टोमेटो के अंदर ही की जाती है, क्योंकि इसको जो ग्रो किया जाता है ना वो पाँच पीएच से कम वाली जो सोइल होती है उस पर भी अपने इसको ग्रो कर सकते हैं। यही इसकी क्वालिटी है। अभी इसकी नंबर वन है प्रोसेसिंग के अंदर। आप देखते होंगे सबसे ज़्यादा जो आते हैं प्रोसेसिंग मटेरियल जैसे केचप, सॉस, तो सबसे ज़्यादा है वो इसी से ही बनते हैं। ये सी थ्री प्लांट है। सी थ्री प्लांट मैंने आपको अच्छे से एक्सप्लेन किया है पहले वाली वीडियो में, सी थ्री प्लांट कौन से होते हैं, सी फोर प्लांट कौन से होते हैं। सी का मतलब होता है तीन कार्बन। नेक्स्ट है डे न्यूट्रल प्लांट। तो इसको, इस पे कोई जब इसके फ्लोरिंग आती है तो इसके कोई टेम्परेचर का प्रभाव नहीं पड़ता, अभी इसको इतनी अवधि का ही तापमान चाहिए या ऐसा कुछ, इसको पूरे साल भर ग्रो कर सकते हैं। आपने दिखाया भी होगा, देखा भी होगा कि पूरे साल भर अपने टमाटर मिलता है बाजार में, तो ये एक डे न्यूट्रल प्लांट है। नेक्स्ट है ये सेल्फ पोलिनेटेड प्लांट है। इसके अंदर जो मेल एंड फीमेल पार्ट होते हैं वो एक ही फ्लोर में होते हैं और स्वनिषेचन या फिर सेल्फ पोलिनेशन करते हैं। ये जिंक लविंग प्लांट है। जिंक जो न्यूट्रिएंट है उसकी ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है इसको। जो रेड कलर होता है वो लाइकोपिन के कारण होता है टमाटर का। कभी कभी आपने देखा होगा कि ग्रीन टमाटर की तो अलग बात है, भी ग्रीन तो मैच्योर होने से पहले ग्रीन ही होता है, लेकिन कभी हम देखें पीलापन सा जाता है टमाटर के अंदर, अच्छा रेड कलर नहीं आता। तो वो क्या होता है कि अधिक टेम्परेचर पे, जैसे 21 से 24 डिग्री का जो टेम्परेचर होता मिलता है ना इसको डिग्री सेल्सियस, इस पे जो लाइकोपिन है ये अच्छी तरीके से बनता है, मतलब टमाटर का पूरा लाल बनता है इस पे। और जो सताईस डिग्री सेल्सियस के बाद में क्या होता है, इसका घटना, इसका जो बनना है लाइकोपिन का वो कम हो जाता है। और 40 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पे तो बिल्कुल बंद ही हो जाता है, उसके बाद रेड कलर लाइकोपिन नहीं बनता। तो आप ये भी याद रख सकते हैं, ये डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है अभी कितनी टेम्परेचर पे अच्छा बनता है लाइकोपिन, तो ये आप याद रखिएगा 21 से 24 डिग्री सेल्सियस। नेक्स्ट है क्लाइमेट। क्लाइमेट जो इसको चाहिए वो चाहिए, it is basically a warm season crop but may be grown in all season. मैंने आपको ऊपर बताया भी एक डे न्यूट्रल प्लांट है, इसको पूरे साल भर ग्रो करते हैं अपने, फिर भी ये वार्म सीजन है वो मतलब बेस्ट है इसके लिए। नेक्स्ट है टेम्परेचर। टेम्परेचर जो इसके लिए उपयुक्त है वो मैं आपको पहले बताया लाइकोपिन के लिए, तो ये एक रेंज में अपने बात करें तो 21 से 24 डिग्री सेल्सियस के लिए उपयुक्त माना गया, ऑप्टिमम टेम्परेचर माना गया है। जो सोइल है इसके लिए वो वेल ड्रेन्ड सोइल, सैंडी और रेड लोम सोइल, जिसका आइडियल पीएच छः से सात पीएच हो, परंतु इसको पाँच पीएच से कम पे भी ग्रो किया जाता है। ये जो आइडियल पीएच है वो है छः से सात। सीड रेट जो इसकी है वो है 350 से 400 ग्राम प्रति हेक्टेयर नॉर्मल जो अपने ग्रो करते हैं, कोई मतलब हाइब्रिड सीड वगैरह ना लिया हो।
तो तीन सौ तीन सौ पचास से चार सौ ग्राम प्रति हेक्टर सीड रेट डालते हैं इसकी। जो हाइब्रिड सीड अगर अपने लेते हैं तो उसकी सौ से डेढ़ सौ ग्राम प्रति हेक्टर मात्रा रखते हैं। नेक्स्ट है सीजन ऑफ प्लांटिंग, इसकी प्लांटिंग कब करते हैं? सीड्स are soon shown है ये फ्रेंड्स, सून नहीं है, एस ओ डब्ल्यू एन है ये, वन सेकेंड, सोन है ये, आप याद रखिएगा सून के लिए। Sown in June July for autumn autumn season के लिए। ऑटम में अगर अपने ग्रो करना है तो जून जुलाई के टाइम में। विंटर क्रॉप और spring summer crop seeds are sown in November. Winter और अगर आप स्प्रिंग समर की मतलब लेते हैं तो उसके लिए नवंबर में। इरिगेशन की बात करें तो अगर खरीफ सीजन की अगर अपने क्रॉप ले रहे हैं तो सात से आठ डेज इंटरवल पे, अगर रबी सीजन ले रहे हैं तो टेन से ट्वेल्व डेज इंटरवल, एंड अगर समर सीजन है तो फिफ्थ से सिक्स डेज इंटरवल पे अपने अंतराल पे इसको सिंचाई करनी चाहिए। नेक्स्ट है वेराइटीज़। वैसे तो फ्रेंड्स इसकी बहुत सारी वैरायटी है, आप मतलब अपने इतनी वैरायटी याद नहीं रख सकते, लेकिन यहाँ पे जो मेन मेन वैरायटी है मैं आपको वो ही बता रही हूँ जो एग्जाम की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसमें फर्स्ट है पूसा रूबी। जो पूसा रूबी वैरायटी है ये सियोक्स एंड इम्प्रूव्ड मेरुटी से डेवलप की गई है। वन सेकेंड फ्रेंड, सियोक्स मैं लिख देती हूँ यहाँ पे, सियोक्स एंड इम्प्रूव्ड मेरुटी से, इम्प्रूव्ड मेरुटी, इन दोनों के क्रॉस करवा के ये डेवलप की हुई वैरायटी है पूसा रूबी। सेकंड है अर्का विकास। अर्का विकास जो वैरायटी है ड्राई एरिया के लिए बेस्ट है अर्का विकास। नेक्स्ट है पूसा वन ट्वेंटी। जो पूसा वन ट्वेंटी वैरायटी है निमेटोड रेजिस्टेंट वैरायटी है, जहाँ पे निमेटोड्स की समस्या होती है जिन सॉइल्स के अंदर वहाँ पे इसको लगा सकते हैं, तो ये निमेटोड रेजिस्टेंट है। अर्का सौरभ, नेक्स्ट है अर्का सौरभ, फिर है पूसा गौरव, हिसार ललित। जो हिसार ललित वैरायटी ना, सॉरी फ्रेंड्स, जो वैरायटी है हिसार ललित, ये भी निमेटोड रेजिस्टेंट वैरायटी है। नेक्स्ट है पूसा शीतल। ये जो पूसा शीतल है ये विंटर सीजन के लिए बेस्ट है। नेक्स्ट है एस एल वन ट्वेंटी, ये भी निमेटोड रेजिस्टेंट वैरायटी है। फिर है रोमा पार्कर। रोमा है ये ट्रांस ट्रांसपोर्ट एंड प्रोसेसिंग के लिए सूटेबल है। पार्कर, पंजाब छुआरा पंजाब छुआरा ये भी प्रोसेसिंग के लिए बेस्ट है, मतलब सूटेबल मानेंगे, प्रोसेसिंग इसमें अच्छी तरह से होती है। और जो ये पार्कर वैरायटी है, फ्रूट बोरर लगता है इसके अंदर, उसके प्रति रेजिस्टेंट वैरायटी है ये। फिर है फ्लेवर सेवर, ये यूएसए से अपने इंपोर्ट की हुई वैरायटी है जो जेनेटिकली मॉडिफाइड है बायोटेक्नोलॉजी से 1994 में इसको डेवलप किया गया था। नेक्स्ट है पूसा दिव्या, ये क्या है, फर्स्ट मेल स्टेराइल वैरायटी है ये। फिर है अर्का मेघाली, अर्का मेघाली ये अधिक वर्षा वाले एरिया के अंदर अपने ग्रो होती है, उसके अंदर लगाते हैं इसको। नेक्स्ट है क्रॉप प्रोटेक्शन, इसके अंदर कौन कौन सी डिजीज़ लगती है, तो फर्स्ट है ब्लाइट ऑफ टोमेटो, ब्लाइट बहुत ज़्यादा लगती है इसके अंदर। ये एक बैक्टीरियल डिजीज़ है जिसमें क्या होता है कि पेचेस से बन जाते हैं लीफ पे। दो it can be managed by use of copper fungicide, copper fungicide से इसको मैनेज कर सकते हैं, जैसे copper oxychloride three gram per litre of water with bacteriomycin point one gram प्रति लीटर। तो कॉपर ऑक्सीक्लोराइड और बैक्टीरियोमाइसिन को मिक्स करके पानी के अंदर इसकी स्प्रे करते हैं, या फिर मैंकोजेब की तीन ग्राम प्रति प्रति लीटर के हिसाब से भी स्प्रे कर सकते हैं, मतलब एक लीटर वाटर में तीन ग्राम मात्रा रखते हैं इसकी मैंकोजेब की। नेक्स्ट है लीफ करल। लीफ करल क्या होता है, इसके अंदर जो पत्तियां होती है वो मुड़ जाती है, तो ये एक वायरस के द्वारा होती है। इसका जो ट्रांसमिट है, मतलब वायरस अपने आप नहीं फैलता, इसका एक वेक्टर होता है जो इसको ट्रांसमिट करता हुआ है वाइट फ्लाई। ये बेमेसिया टेबेकी, इसका नाम इंपॉर्टेंट है, बेमेसिया टेबेकी, आप याद रखना इसको। ये इसकी वाहक है लीफ करल डिजीज़ की। इसको अपने इंसेक्ट के अंदर भी पढ़ेंगे, मैंने आपको यहाँ पे बता दिया, तो इंसेक्ट में अपने पढ़ने की जरूरत नहीं है। ये इंसेक्ट है, इसका एक मेन ही काम है, एक मेन ही मतलब काम है इसका टोमेटो के अंदर की जो लीफ करल जो इसका वायरस है उसको ट्रांसमिट करना एक स्थान से दूसरे स्थान पे, एक प्लांट से दूसरे प्लांट पे। नेक्स्ट है इंसेक्ट। तो इंसेक्ट एक तो अपने पिछले पढ़, पीछे पढ़ लिया भाई, जो वाइट फ्लाई वो है। फिर आ गया फ्रूट बोरर, ये बैरियर नहीं है फ्रेंड्स, ये फ्रूट बोरर है, फ्रूट बोरर। ये हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा इसका नाम है, दूसरा साइंटिफिक नेम है। जो फ्रूट बोरर होता है ये क्या करता है, ये फ्रूट आपको दिख रहा होगा टमाटर का यहाँ पे, इसके अंदर ऐसे बोर कर देता है, इसे बोर करके अंदर चला जाता है और फिर अंदर पूरी तरह से इसको साड़ देता है, तो अपने यूज़ में नहीं रख ले सकते फिर इसको। नेक्स्ट है सर्पेंटाइन लीफ माइनर, जो ये, ये क्या लीफ को डैमेज करता है, नाम से पता चल रहा होगा आपको। इसका नाम है लीरियोमाइजा एर्फिपोली, एर्फिपोली नहीं है फ्रेंड्स, ये ट्राइफोली है, लीरियोमाइजा ट्राइफोली।
और नेक्स्ट बात करते हैं इसकी यील्ड की, तो जो एवरेज यील्ड है वो है 20 से 25 टन प्रति हेक्टेयर। मतलब नॉर्मल अपने वैरायटी सीड लेते हैं, अगर हाइब्रिड सीड अगर अपने ले रहे हैं तो 50 से 60 टन प्रति हेक्टेयर है। एक बात मैं आपको बताना चाहूँगी फ्रेंड्स, जो अपने यील्ड याद रख रखते हैं ना, ये एक एवरेज होती है, ये पूरा मैनेजमेंट पे डिपेंड करता है। अभी अपनों ने टाइम पे इरिगेशन की है, कौन सी वैरायटी लगाई है, कि क्या सीड ट्रीटमेंट किया है, तो क्या इंसेक्ट पेस्ट का आपने अच्छे से कंट्रोल किया है, डिजीज़ का अच्छे से ये कंट्रोल किया है, तो ये चीज़ मायने रखती है। उसी के ऊपर अपने जो प्रोडक्शन होता है ना, यील्ड होती है, वो उसी पे डिपेंड करती है। अपने ये नहीं है भी अपने बता दिया अभी सबकी इतनी होती है, अगर अपने अच्छा मैनेजमेंट करते हैं तो इससे भी ज़्यादा होती है, अगर मैनेजमेंट नहीं करेंगे तो फिर कम होगी ना यील्ड। तो आप याद रखना इसको। नेक्स्ट अपना एक मेन है जो फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर है वो पढ़ेंगे अपने। कुछ फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर है टोमेटो के अंदर, एक एक करके अपने स्टार्ट करते हैं पढ़ना। फर्स्ट है फ्रूट क्रैकिंग। फ्रूट क्रैकिंग क्या होता है, इसके अंदर जो फ्रूट होता है, जैसे ये टोमेटो का फ्रूट है तो यहाँ पे क्रैक हो जाता है ये बीच बीच में से, इसे बोलते हैं फ्रूट क्रैकिंग। ये cracking in tomato fruits is common, radial and concentric cracking और सीवियर। और जो होती है ये किससे होती है, ये होती है effect of soil moisture, soil नमी इसको इफेक्ट करती है, एंड बोरॉन डेफिशिएंसी से भी। जैसे अधिक अपने पानी दे रहे हैं, पानी कुछ दिया नहीं है फसल, मतलब पानी की रिक्वायरमेंट है, अपने काफ़ी टाइम तक पानी नहीं देते हैं, फिर अचानक अपने क्या कहते हैं बहुत मतलब भारी सिंचाई कर देते हैं, तो उससे भी फ्रूट क्रैकिंग की समस्या जाती है। मतलब सॉइल मॉइस्चर की भी, पहले सॉइल मॉइस्चर की कमी थी, फिर अचानक से अधिक मिल गया तो उससे भी हो जाता है। एंड बोरॉन डेफिशिएंसी, बोरॉन जो हमारा माइक्रो न्यूट्रिएंट है, इसकी कमी से भी फ्रूट क्या है फटने लग जाते हैं। नेक्स्ट है ब्लॉसम एंड रोट, शॉर्ट में बोलेंगे bare. Bare is severe disorder of tomato. ये एक टोमेटो का सीवियर डिसऑर्डर है, मतलब बहुत ज़्यादा होता है इसके अंदर। Cultivated in green houses and protected structure, जो ग्रीन हाउस के अंदर ग्रो किया जाता है उसके अंदर ज़्यादा देखने को मिलता है ये। तो ये due to calcium deficiency and high temperature की वजह से होता है। कैल्शियम डेफिशिएंसी जो कैल्शियम न्यूट्रिएंट है उसकी कमी से होता है, या फिर हाई टेम्परेचर मतलब टेम्परेचर अधिक हो तो उस टाइम भी ये डिजीज़ हो जाती है। नेक्स्ट है पफीनेस। पफीनेस क्या है, fruit surface is generally flattened and locules are unfilled with pulp and seeds. तो मतलब पपड़ी से जमा हो जाती है डेड सी उसके अंदर, तो उसे बोलते हैं पफीनेस। ये पुअर पोलिनेशन की वजह से, इसके अंदर सेल्फ पोलिनेशन होता है, अपने अपनों ने पढ़ा है। तो अगर अच्छे से पोलिनेशन नहीं हुआ तो उसकी वजह कमी उसकी वजह से भी हो जाता है ये। एंड लो और हाई टेम्परेचर, अत्यधिक लो टेम्परेचर है उस टाइम भी, अत्यधिक हाई टेम्परेचर है उस टाइम भी ये डिसऑर्डर अपने को देखने को मिलता है। नेक्स्ट नेक्स्ट है सनस्केल्ड। ये whitish sunken and papery lesion lesion develops due to sun heat. ये सन हीट मतलब आ रही है, ज़्यादा मिल रही है सन की, तो उस टाइम क्या है कि जो सरफेस होती है टोमेटो की वो वाइटिश और दिखने लगते हैं, पेपरी मतलब उस पर लेजन से आ जाते हैं, तो उसकी वो इस, इस मतलब ये इसके सिम्टम्स हैं। ये expose of fruit to high temperature 40 degree Celsius, तो अगर इस टमाटर को जो टेम्परेचर है 40 डिग्री सेल्सियस से अधिक मिल रहा है तब इस प्रकार का डिसऑर्डर अपने को देखने को मिलता है। नेक्स्ट है cut face due to abnormal growing condition. अगर जो अपने लगा रहे हैं टोमेटो वहाँ पे एबनॉर्मल ग्रोइंग कंडीशन तो उस टाइम ये जो कट फेस है ये दिखने को मिलता है। तो ओके फ्रेंड्स, ये थी अपने टोमेटो कल्टीवेशन, टमाटर की खेती। अगर आपको अच्छी लगी है क्लास तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना एंड चैनल को भी सब्सक्राइब करना। Thank you so much.